गर्मानिक फ्रेंड्स वल्कम तू मैं चैनल अनो की महबत और आप देख रहे हैं पियर लफ लास पार्ट में हमने देखा रहता है कि जो वैदा ही रहती है वो रिम जेम मम्मी और अरुन को सारी बात बताती है कि उसने जो किया उसकी वज़े से वो थोड़ी सी डिस्टरब है और उसने कहीं न कहीं प्रीती को हर्ट कर दिया उसकी मॉम रिम जेम दोनों बहुत प्यासों से समझाते हैं और कहते हैं कि गलती तो तेरी है तो माफी भी तुझे ही मांगनी पड़ेगी फिर बाद में अरुन को पता चलता है कि ओ इसका रिलेशनशिप निशानत के साथ न इसकी जो मॉम गेट लगा देती है तब यारुन बोलता है कि वो देख ऊपर वाले फ्लोर पर शायद प्रीती का ही रूम है तो वहां जाकर उससे बोलता है तो वहां कैसे जाऊंगी तो यह लोग स्टेयर के रास्ते उसे पहुचा तो देते हैं फिर वो जब नीचे देखत हैं तो आंटी देखने वाली रहती है तो प्रीती फटा से डेर डोर ओपन करती है और जैसी डोर ओपन करती है वहां कि उसके मुह पे अपना हाथ लगते उसको शान्त करती है क्योंकि वो डर जातने वाली रहती है या एकदम हम नीन से उड़ते हैं हमें कोई unexpected person दिख जाता है तो हमारा shout करने वाला या छिलाने वाला हालत होई चाहती है तो इसलिए वह उसे बंद करती है और उसका फिर दोर बंद करती है और उसके पास आती है अब उसके आगे प्रीती वो sorry यार वो actually आज सुबह जो हुआ मेरा मतलब वो नहीं था और sorry sorry I'm really sorry दो जीस के लिए sorry बोलती हूँ पहला तुम्हारे room पर इस तरीके से घुसने के लिए और दूसरी वो मैंने ना आपके साथ थोड़ा misbehave कर दिया था वो समय ना वो क्या बोलते मुझे समझ में नी आया और मैंने ना स्कूटी पर बेटे बेटे आपके साथ कुछ कर दिया I'm really sorry I mean it I'm really sorry प्रीती तुम कुछ कहोगी या ऐसी बोलती रहोगी वैदई कहती है तब ही चो प्रीती रहती है एक तो अपनी आँखों को मसल रही रहती है क्योंकि उसकी मॉम ने उसके आँखों में आई डॉप डाला रहता है क्योंकि वह बहुत लाल हो चुके रहती है तो हाथोंको मसलती रहती है फिर जब वह आखे खोल कर देखती है तो वैदई को भी दिखता है कि यार कितनी आखे लाल हो गई है मतलब उसने ऐसा क्या मतलब इतना रोई है क्या मतलब फिर उसे याद आता है कि रिमजिम ने कहा था कि उससे जन्विनली बहुत सादा प्यार कर तबी कोई इतना रोता है वैसे उसकी हालत होती है और उसकी आखे थोड़ी से स्वेल्ड हो जाती है तो वैदाई को बहुत जादा बुरा लगता है और वैदाई अपनी सर नीचे जुखा देती है तो पीती कहती है एक तो तुम पागल हो क्या किसी के घर पे मतलब इस तरीके से क्यों आई हो तुम मुझे समझ में नहीं आया जब बहार में इंडोर है तुम घंटी बजा के आ सकती हो तो तुम मेरे सीडी से ये मेरी बालकनी से क्यों आई हो और बालकनी में चड़ी कैसे प्रिषी जाती है बहार जाती है अपनी बालकनी का अड़ोर ओपन करती है और वहां जाकर देखती है तो बोलती है वैदह या कोई स्टेयर नहीं है तो कहती है कैसे तो नीचे मीचे देखो तो वो कहती है क्या देखूं तो कहती है वो कुने पर देखो मेरे दोस लोग तो वहाँ पर वो देखती है तो अरून और रिम जम खड़े रहते हैं और वो पृती को हाइ करते हैं तो प्रीती भी उनको हाइ कहती है मतलब एक जो हाइ होता है उसका वो confusing रिन ऐस्वाला हाइ होता है और हाइ कहती है और वैदही को इसार्य करती है all the best और फिर वो दोनों वहां साइट में चले जाते हैं आज़ने कंस्ट्रक्शन अब और वा उपर मेरानगों अटा यह रहा है। तो जाएगी पर तुम आई क्यों हो प्रिती कहती है तो बैदे कहती है यार माफी मांगने आई हूँ I am sorry मेरी वज़े सा आप बहुत रोए हो बहुत जादा और मुझे बहुत हर्ट हुआ I am sorry I am such a idiot मुझे नहीं समझ में आया मैंने आपको हर्ट कर दिया I am really really sorry तो प्रिती उसकी बातों का कुछ जवाब नहीं देती है और फिर से बेट पे जाकर बैट जाती है तो वैदाई दोर को मताब लॉक करती है नहीं कह सकते हो आप उसे वो जो विंडो रहती है ना sliding window जो बालकनी के महाँ पर आजकल stylish वाली आ गई वह वाली रहती है तो वो एक टाइप की डोर भी रहती है आप कह सकते हो तो वो उसको लगाती है और फिर बोलती है अच्छा I'm sorry ना तो प्रिती कुछ जवाब नहीं दे रहती है प्रिती बस बैठी रहती है तो वैदाई उसके नीचे अपने नीज पर बैठती है उसके लैप पे अपना हाथ रखती है पुलती है अरे please sorry ना तो ब्रादी बोलती है तुम इतना silent silent बैठोगी ना मुझे कुछ समझ में नहीं आएगा या मुझे पता है मेरी बहुत बड़ी गलती है घुसा कर दो यार जो करना है कर लो पर ऐसे silent मत बैठो यार तुम बिलकुल silent अच्छी नहीं लगती ह मेरी please angry bird प्रिटी उसकी तरफ देखती बोलती angry bird हूँ मैं angry bird हूँ हाँ हूँ angry bird हूँ तो क्या कर लोगी फिर प्रिटी का घुसा अच्छी फिर बढ़ता है तो फैर एक्रम से खड़े हो जाती हूँ आप क्यों खड़ी हो रही हो angry bird हूँ ना मैं बहुत जादा angry bird हूँ ना हाँ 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 घुसा दिलाती तुम हो मेरे साथ behavior इस तरीके से तुम कर रही हो और angry bird मैं हूँ हाँ तो रदी कहती है हाँ हो तो हो यार अब तुम actual में हो तो कहती है what do you mean by angry bird हाँ तुम्हारी गलती तो तुम्हें दिखती नहीं है हाँ चब देखू मतब starting से बोला था चाह हाँ के साथ तुम्हारी closeness मुझे पसंद नहीं है तुम फालतू का उसके साथ जाती हो नहीं हो एक तरफ तुम चला चला के बोलती हो कि तुम इससे प्यार करती हो प्यार करती हो और दूसरी तरफ मेरे लिए छोड़के निशान के लिए रो रही थी पार्टी पे हाँ उसक नहीं रहना तुम्हारे साथ हां कभी आती हो कभी बोलती हो कि प्यार है प्यार है कभी इतनी केयर दिखाती हो और जब ज़रूरत होती है तब छोड़के चली जाती हो तब तुम्हें तो चाहत के साथ मिस्ति करना रहता है मिजाक करना रहता है देखा पूरा एक हवीक में म और मुझे कह दिए कि मुझे गुस्सा आता है, मैं तुम्हाई साथ ऐसे करूँ तो तुम्हाई साथ क्या होगा, हाँ, तुम्हें दिखता नहीं है, अंधो की तरह हो, कि मुझे पुरा लग रहा है, मुझे हर्ट हो रहा है, तुम्हें कुछ नहीं दिखता, पर तुम्हें त चलता है लेकिं तुम्हें लास तुम्हें चाहत्च चाहिए तुमने कहा कि चाहत्कों कोई क्डully रिप्लेष नहीं कर सकता है मैं रिप्लेष करके दिखाया सब कुछ कढके दिखाया अपनी Efficiency अपने हर एक चीज तक मैंने कभी कुछ साबित नहीं करी उसे मैंने अच्छिस सब्कों कीया और फिर भी तुम्हे चाहा चाहिए लिए बहुत हाय रहता है क्योंकि दिल में एकदम कोने में एकदम रखा हुआ है और हम उसे बोल नहीं पा रहे हम किसी को चिला नहीं पा रहे हम किसी को बता नहीं पा रहे कि उस एक वीक में हमने क्या-क्या फेस किया है कि इतनी तड़ा पूरी है वही कुछ हो रही रहती है तो जब पैदी उसे बोलती है कि त तुम एंग्री बर्ड हो और तुमें तो सिर्फ घुसा करने के लावा कुछ आता नहीं तब उसका घुसा और हाई होता है कि मैं अगर एंग्री बर्ड हूँ तो मुझे घुसा दिलाया किसने हैं तो वो इतनी घुसे में नॉन स्टॉप तरीके से काफी जादा घुसे में बोले जारी रहती है और भैदी अच्छल में अब डर चुकी रहती है और वो डर के एक वाल के सामने मतलब वाल से टिक जाती है और खड़ी और हो जाती है और पृती का घुसा इतना हाई होता है कि व तो थोड़ा सा डर जाती है और फ्रेटें जाती है दिखता है तब तो आई यू सो आई हूँ तो प्रिटी कहती है तुम्हाई सॉडी का क्या करूं मैं जो हर्ट होई उसका क्या मेरी आखे देखी है ऐसी हालत होगे सिफ तुम्हारी वज़े से कितना दर्द होगी मुझे क्यूं करती हूँ वैदई तुम्हें नहीं समझ में आता है क्या घुसा करती हूँ मैं अरे तुमने मुझे बदल के रख दिया क्यूं आई तुम मेरी जिंदगी में, अच्छे का से चल रही थी ना मेरी जिंदगी मैं अपने नॉर्मल लाइफ को जी रहती, जैसे भी था खुश थी, जुनकी कट रही थी, अब मैं रोती हूं तुम्हारी वजह से वैदई, तुम्हारी वजह से मुझे रोना आता है, नहीं आना चीदा तुम्हें मेरी लाइफ में, तुमने मेरी लाइफ को पूरा उतर- कर दिया कुछ समझ में नहीं आता मामी मुझसे पूछती है कि क्या हो गया आज पता है यूनिटेस में फर्स्ट और आकर भी मैं खुश नहीं हूँ पहले मैं जब सेकंड थर्ड आते थी मैं काफी जदो खुश होती थी स्कून रहता था मेरी जिंदगी में मेरा सुकून मेरा चैन सब ले गई हो तुम तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है कि मैं किस सिचुएशन से गोजर रही हूँ तुम्हें सिर्फ अपना दिखता है और तुम्हारे मुपे तो एक ही वर्ड रहता चाहत चाहत अरे चाहत ना चाहत मेरे पीछे क्यों आई हो क्यों कहा कि तुम मुझे दिखता है मुझे दिख रहा है यार पर तुम क्यों नहीं समझती हो कि हम दोनों सेमी एज के हैं जिस उल्जनों से तुम गुजर रही हो वही उल्जनों से मैं भी गुजर रही हूँ मैं भी बहुत कंफ्यूस्ट हूँ तुम्हार ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें हर् इंड बिल्कुल नहीं करना चाहती हम विख्यूज नहीं भी कन्फूज हूं तब प्रीति का और घुसा वरता है घुसा के टरन के तो जब वो इतनी घुसे में ऐसे बोल रही रहती है और उसके सामने आ जाती है तो उसे चुप कराने का या उसे शानत करने का रास्ता बैदी को कुछ से दिखा रहता है तो वो एकायम करती है उसके पीछे आइसक्रीम ली रहती है तो आइसक्रीम का उसे बटर स्कॉच आइसक्रीम ली रहती है उसकी फेवरेट रहती है तो उसको उपन कर देती है उसके मुपे एक्दम से दाल देती है और प्रीती खड़े खड़े शॉक्त हो जाती है कि उसके सा बटर्सकॉच काफी ज़्यादा पसंग रहती है तो प्रीदी बटर्सकॉच आइसम खाने लगती है बादे थोड़ी दे सन भी हास एती है शान तू हुई कम से कम थैंड गॉड अगॉड अगॉन यार ग्रेट प्रो आइसक्रीम दिलवाती पर ना तो यह तो एंगरी पर्ड आज तो मैं मर जाती है तो और देंजरस है यार सच्छी मैं ममा को मैं बोल दी दी मुझे तीजी से ड़ लगता है पर नहीं समझ में आता यह रूप अगर मम्मी देखती इसका तो फिर मम्मी को परदा चलता कि कितनी देंजरस है हाँ गल छोड़ो शांती रहो प्रिती वहाँ पर छोड़े से बच्चों की तरह आइसक्रम खाने पर फूरी फोकस होती है उसे बटर स्कॉच काफी जादा पसंद होती है और वह अपना घुसा बूलके आइसक्रम खाती है और थोड़ी सी आइसकं मेल्ट होचुकी रहती है क्योंकि काफी रहता है तो वह पर एक तीशुपेपर का बॉकस होता है वहाँ उसको उठाती है और भैदाई और लेकर एकदम से प्रिती के हाथ के वहाँ पर रखती है, उसके हाथ पोचने लगती है, तो प्रिती बोलती है रहने तो अभी रहने तो मैं हैंड वाश कर लूँगी, तो कहती है कि हाँ ठीक है पर वो जादा खराब हो रहा है तुमारा हाथ, अच्छा नहीं लग रहा है, तो कहती है नहीं, तुम खाओगी, वो प्रिती इससे प्यार से पूछ बोलती है, तो कहती है अगर तुम प्यार से खिलाओगी तो खाओगी, पर खुसे से खिलाओगी तो नहीं खाओगी, तो प्रिती अपना कोन को जो पहले आगे किया था, उसको एकदम से लिके खुद मैं नहीं लोगते है तो उहाला से तुम जाओ उपनी चाहत के साथ किया नहीं जो सब्सक्राइब चाहतों करनानी муж हो जाकल आर ऑकल मुझGood. हो ठीक है और ऐसे करके वह उठके थोड़ा धूर खड़े के चलिए आती है प्रिती भी इग्नोर करती है प्रिती कहती है गलती इसकी है मैं क्यूं बना हूं इसको और वो फिर खाने लगती है फिर थोड़ी देह में देखती है कि उसने वैदरी को हर्ट कर दिया है तो उसे भ आगे करती है और बोलती है लो खाओ तो वो कहती है नहीं मैं कल चाहत के साथ खा लूँगी तब प्रिती को गुस्सा आता है और वो उसके आगे बढ़ती है बहुत गुस्से से और जो वैदरी रहती है वो पीछे होती जाती है वाल पे टकड़ा जाती है अब वो बोलती है तब ही वो बोलती है क्या कहा तुमने तुम्हें चाहत किसे खाना है मैंने कहा खाओ तो फैदरी को अब उसकी आंकों में से डर लगने लगता है और वो हाथ से कौन पकड़ती है अब बोलती है हाँ खाती हूँ tní बोलती है फोर्ट-फट इसकी खाती है और इसकी खाने की चिक्र में चाहती है उसका जो फैस खराब हो जाता है電 Start तो तुमने भी वह पीन हो गयोड़ती है प्रणी को थीकर आउप टेरी को तो अब बोलती है चाहती हाकए मैं वाश कर लींटी है कि यार Ideally का है यूच्छ इतना डरा रहать है बहुत जादा डरा है यार मिस bạn Zo pueda'd call a रहती है डर के मारे कि आख क्या करेगी अब यह आएंदा के बाद चार्ट से ज़्यादा ही दूर लोंगी फिर प्रिती भी वाश्वूम के अंदर एक साथ आती है तो वो भी अपना फेश वाश कर रही है तो वैदर ही थोड़ा साइड हो जाती है और खड़ी रहती है तो प् आता ह्द सब्ढूर है तो वो और थे रहे है तो फ्रिती में हाँ और निगे जब लुखता है हौट रहे है तो प्रिती सबढ़ना की कंटियों क्यों और इप शली कि उपढ़ना का शन्याद करता है खो कि ऐना ही नए तो नहीं हौट आती है ऐसे करके वैदी वहां खड़ी हो जाती है, थोड़ी दे में प्रिती जब अपना हैंड वाश वगएरा सब कर लेती है, वो बहार आती है, बहार आके वैदी को बोलती है, I am sorry, तो वैदी बोलती है, why you are saying sorry, because गलती तो मेरी है, तो प्रिती कहती है, नहीं गलती मेरी है, और ऐस वैदी कहती है, तो वैदी कहती है, कि तुम्हें कैसे पता, तो वैदी कहती है, कि मुझे सब पता है, पर मुझे गुसा दिलाती क्यों है, और angry bird क्यों बोलती है, तो प्रिती कहती है, वो तो तुम हो angry bird ना, देखो ना कितना गुसे में ऐसे चिला रही हो, मतलब ऐसे कौन करता है प्रिती, यार कोई तुम्हें मनाने आया है, तुम्ह और angry bird हो, आंटी double angry bird है, अरे वो और गुसा करने लग गई मुझे पर, मैं अरुन और दिम्चिम डर गए, हम चुप चुप पीछे हड़ गए, फिर में पास कोई option नहीं था, और मुझे आज किसी भी हालत में तुम्हें सॉरी बोल नहीं था, मापी मांगनी थी, और वो मैं वादा करती हूँ, मैं तुम्हें कभी किसी चीज के रिए force नहीं करूँगी, मैं वादा करती हूँ कि तुम जैसी हो वैसी रहो मैं कुछ नहीं बोलूँगी, पर प्लीस यार, रोया मत करो, यह दिखो दिखो आखे कितनी जारत हो जाती है, जैसा बोलोगी वैसा I love you. I genuinely love you and I am mad in love with you. और मेरा ना वो निशान के साथ कुछ नहीं था. उस दिन वो निशान के लिए नहीं रोई थी मैं. मैं अच्छल में तुम्हारे लिए रोई थी. जब तुमने मुझे reject कर दिया था ये बोलकर कि हम सिर्फ और सिर्फ दोस्त है और कुछ भी नहीं है ये बोलकर जब तुमने कहा था और लिंजिम ने आके मुझे उसी वक्त बताया कि प्रीटी के side से कुछ नहीं है मेरे आखों में से आसू निकले जा रहे थे और उसी समय को इंसिडेंट ये हुआ कि चाहत निशान तो रास्ताय प्रपोस रीच अदर तो प्रीटी कहते तो अरुन इत्ता सब कुछ बोले जा रहा था कि तू रो मत वग्यरा वग्यरा वो सारी बाते सुनी थी मैंने तो वो प्रीटी प्रादे कहती हाँ क्योंकि उसे नहीं पता कि मैं तुम्हे पसंद करती हूँ ये सिफ और सिफ रिमजिम को पता था उसके लावा और किसी को नहीं पता था अरुन को हमने नहीं बताया अरुन को अभी बताया है तो अरुन मेरे देखो नीचे खड़ा है मेरे लिए मैंने नहीं बताया उसे उस समय उसे यही लग रहा था कि निशान की वज़े से है और इसलिए उसने बोला यार वो दोस्त है उसको नहीं पता था पर प्रीटी तुम मुझे गलत क्यों समझ सकती हो मेरी आखों में क्या प्यार नहीं दिखता तुम्हें तुम्हारे लिए क्या मेरे आँखों में नहीं दिखता प्रीटी को प्यार बहुत दिखता था वैदे की आँखों में लेकिन प्रीटी आच्चुर में थोड़ा गुसा भी थी जब वैदी उसे ये सारे सवाल पूछ रही रहती है तो वो सच्छी में गुसा थी पहले वो निशान की वज़े से गुसा थी कि उसे इस बात का लगता था कि वो निशान से भी प्यार कर रही है और उसे भी कर रही है तो उसे उस बात का भी गुसा था दूसरा उसे गुसा इस बात का था कि आप चाहती तो वो इदम से बोलती है कि देखो तुम्हारी आखों में प्यार दिखे या ना दिखे फरक नहीं पड़ता पर तुम्हारी हरकते मुझे बहुत हर्ट करती है बहुत हर्ट करता है पहरे निशान की वज़े से हर्ट हुई मैं क्योंकि मुझे लगा तुम निशान को पसंद करती हो तुमने आके एक बार भी clear करने की कोशिश नहीं करी तुमने मुझसे इतना distance maintain कर लिया कि मैं जब classes में तुमें पढ़ाने भी आती थी तब भी तुमने मुझे नहीं किया स्कूल में classes के time पर भी तुम मुझसे कम चाहत से जाधा बाते करती थी यार पता नहीं मुझे नहीं पता लेकिन तुम change हो गई हो वैदरी मैं जिस पैदरी के साथ जानती थी वो अलग थी ये अलग है वैदरी को भी समझ में आता है कि उसने जो behavior था वो change कर दिया और पता है मैं जिस तरीके से तुमारे साथ bounding थी मेरी वो मेरे से नहीं अब तुमारी चाहत के साथ है तो मुझे ऐसा लगता है वैदरी तुम मुझसे नहीं करती हो और तुमारा actually अच्छा कासा relation चाहत के साथ है मस्ती मिजाख है जो तुम पहले मेरे साथ थी तब तुमारा उसके साथ है तो I think तुमें उसी के साथ रहना चाहिए मैंने आज बहुत सोचा तुमने सही कहा न तुमने मुझसे पूछा था कि चाहत तुमें पढ़ाना चाहती है तो क्या करूँ तो उसका चवाब यही है कि तुम चाहत को चूस करो चाहत है तुमारी बाउंडिंग बहुत अच्छी है मैंने देखी है तुम चाहत को चूस करो और अब वैदरी की आँखों में आसू आ रहे रहते हैं वैदरी की आँखों में से कंटिन्यूस आसू गिर रहे रहते हैं और वो नीचे सर जुका कर गिर रहे रहती है तो अभी तक उसके जितने भी आसू गिर रहते हैं वो फ्लोर पे गिरते हैं तो प्रिती को पता नहीं चलता है, क्योंकि प्रिती भी रो रही रहती है, आँखों में उसके भी आसू रहते हैं, और जैसी उसकी जब वैदरी थोड़ा सा movement करती है, और उसके आसू प्रिती के लेक पर गिरते हैं, तो प्रिती को थोड़ा अजीब सा लगता है, तो प्रिती कि कुछ नहीं है प्रिती मैं बस सॉरी बोलने आई थी विकॉस मैंने कही नहीं बहुत साथा हर्ट कर दिया है तुम्हें और मेरा यह हर्ट नेचर तुम्हें बहुत हर्ट किया ना आई एम सॉरी और मैं यह भी बताना चाह रही थी कि ना मेरा चाहत के साथ कुछ है नहीं है चाहत के साथ तो मैं इसलिए मस्तिमे साख कर रही थी क्योंकि मुझे रिम जिम ने कहा था कि उसके साथ बाउंडिंग बनाओ अगर अगर तुम्हें को थोड़ा फरक पड़ा तो त और बस और कुछ है था पैदे ही यह बोलकर खड़े हो जाती है और खड़े हो कर बोलती है कि प्रिटी तोंट वरी मैं कभी तुम्हें तंग नहीं करूंगी और ना चाहत के साथ मेरा कुछ होगा क्योंकि मैं स्कूल चेंज कर दूंगी अब अब मैं स्कूल चेंज करूंगी मुझे ना तुम्हारे साथ रहना है ना चाहत के साथ कि मुझे चाहत मेरी सिर्फ और सिर्फ दोस्ती मेरा कुछ नहीं था उसके साथ लेकिन मैं तुम से बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ पर तुम मेरे साथ नहीं रहना चाहती हो इसल मैं स्कूल ही ठेंच कर दूंगी यह बोलकर जो वैदी रहती है तो वह उच जाती है और वहाँ पर एक बैग रहता है जो लेकर आई रहती है मैंस हमारा जो मैंस हम जब भी कुछ भी चीज खरीदते तो सामने वाला हमें बैग देता है आज कल पेपर बैग आने लगए तो पेपर बैग में पहुता ही चॉकलेट्स रहती है वह चॉकलेट्स प्रीटी के वहाँ पर रग देती है और कहती है आपके लिए चॉकलेट्स थी और फिर्स्ट अफॉल कॉंग्रेक्स पॉर निमास के लिए और जाने से पहले से उत्ता कहूं कि खल भी तुमसे प्यार था आज भी है चाहत के साथ कुछ नहीं है अब इससे ज़्यादा एक्स्प्रेंट्स शायद में करनी सकती है और रोज तुमें तंग होता हुआ नहीं दिख सकती I will change school और ऐसे कहके वैदी जाई रही रहते है प्रिति को भी इतना बुरा लगता है क्यूंकि उसे इक सबाद का हर्ट होता है कि यार उसने कहीं न कहीं बहुत जादा हर्ट कर दिया उसे इतना हर्ट नहीं करना चाहिए था किसी को भी क्यूंकि गुस्ता तक सही है कोई आपका घुसा हैंडिल कर रहा है काफी अच्छे से हैंडिल कर रहा है वो आपके घुसा नहीं कर रहा है आपका घुसा अच्छे से हैंडिल करता है तो इतना भी इंसान को घुसा नहीं करना चाहिए कि सामने वाला एक बार तूट कर आपसे दूरी हो जाए क्योंकि उसका गुस्सा बहुत तेज होता है प्रीती का और गुस्सा करे जारी रहती है फिर उसे रिलाइस होता है कि उसने अपने गुस्से और अपने हर्ट बिहेवियर के चक्कर में उसने वैदी को इतना जादा हर्ट कर दिया वैदी की क्या गलती थी कि वैदी तो माफी भी मांगने आई थी explain भी कर रही है सब कुछ बता रही है पर मैं अपना गुस्सा और अपने इस चक्कर में मैं उसे खो रही हूँ तो उससे रहा नहीं जाता है जैसी वो बालकनी का gate होता है मिन्स window होती है उसे उपन करके वो वहां से जाकर अरुन और रिमजिम को इशारा कर रही रहती है कि स्टेयल लगा और अपन निकलते हैं तो वो दोनों भी समझ जाते हैं काफी अच्छे दोस रहते हैं आखोंगों की बात समझने तो आती है वो स्टेयल लेकर आने ही वाले रहते हैं तब ही रिमजिम देखती है कि प्रीटी पीछे है और वो एकदम से हाथ से खीचती है वैदई को अंदर की तरफ और गेट लगाती है तो अरुन बोलता है यह क्या है यार यह तो छली की फिर से अंदर लाना भी है कि नहीं तो कहता है नहीं यार कुछ हुआ है फिती और वैदई के बीच में अधन बोलता है लिमजिम वो तो मुझे भी पता है कुछ हुआ है तब ही तो उसको भेजा सॉल्फ करने के लिए तो कहता है नहीं यार सॉल्फ होते टाइम कुछ हुआ है बैदे की भी आँखों में आशू थे रुपजा जरा अभी इन लेकर नहीं आते शायद इनको थोड़ा और समय चाहिए एक दूसरे को समझने के लिए तो कहते समझ रहे हैं या लट रहे हैं तो कहते पता नहीं अब देखते हैं फ्रेंट्स आगे क्या होता है कि प्रीती ने क्यों खीचा और अब कैसे बिहेव करेगी क्या होगा इफ यू लाइक मैं स्टोरी राइक शेर से सब्स्क्राइब थेंक यू